नमस्कार, आप देख रहे हैं इकॉनमी का हिसाब किताब और मैं हूं Aunindyo Chakravarty. आपने देखा होगा कि स्टॉक मार्केट में फिर से उछाल आने लगा है और आपको भी लगा होगा कि भैया जाके मैं भी कुछ पैसे स्टॉक मार्केट में डाल देता हूं, मेरे भी घर बैठे-बैठे पैसे बन जाएंगे। और जिस दिन आप तय करते हैं कि आप पैसे डालेंगे उसी दिन स्टॉक मार्केट गिर जाता है, तो आप डर जाते हैं, आप में संकोच आ जाता है कि पैसे लगाने चाहिए या नहीं लगाने चाहिए। लेकिन एक नंबर आप दिमाग में डाल लीजिए कि स्टॉक मार्केट का जो क्रैश हुआ था ये Covid 19 आने के बाद 20 फरवरी से 23 मार्च तक लगातार स्टॉक मार्केट हमारे देश में गिरा है, दुनिया भर में गिरा है। 23 मार्च के बाद स्टॉक मार्केट लगभग ऊपर ही गया है, गिरा नहीं है। और आज अगर हम देख ले, आज सुबह की अगर हम देख ले, फ्राइडे मॉर्निंग, आज मार्केट खुलने के बाद भी अगर आप रिटर्न देख ले तो 23 मार्च से लगभग ढाई महीनों में आपका रिटर्न लगभग 17% होता अगर आप Nifty में आपने पैसे लगा लेते। हाँ, थोड़ा बहुत ऊपर नीचे इसके बाद भी होगा अगले कुछ दिनों में, लेकिन रिटर्न स्ट्रांग है। तो आपको लगेगा कि पैसे लगाने चाहिए या नहीं, नीचे तो कुछ भी नहीं हो रहा है, इकॉनमी तो वही का वही है, कंपनियां बंद है, तो मार्केट ऊपर कैसे जा रहा है? इसी का हिसाब लगाएंगे आज और आपसे यही सवाल का जवाब देंगे कि क्या आपको मार्केट में पैसे लगाने चाहिए या नहीं, आज के इस एपिसोड में। स्टॉक मार्केट में पैसे लगाने की बात करने से पहले एक बार समझ लेते हैं कि स्टॉक मार्केट होता क्या है। 2 मिनट लगाते, अब आप समझिए कि आपके पास एक कंपनी है और आप हारमोनियम बजाते ताकि सबके अब्बा हारमोनियम बजा सके, समझे ना? हारमोनियम अब्बा नहीं समझे तो यूट्यूब पे देख लीजिएगा। खैर, आप हारमोनियम बनाते हैं, अच्छा खासा आपका बिजनेस है और अब आप सोच रहे कि थोड़े पैसे और मिल जाते मेरे तो मैं एक और वर्कशॉप खोल लेता और वहां पे तबला भी बनाने लगता, और उसके लिए आपको 20 लाख रुपए चाहिए। आप जा सकते हैं बैंक के पास, उधार ले सकते हैं, लेकिन उधार लेंगे तो क्या होगा, आपको ब्याज देना पड़ेगा। तो आपके सीए आपको कहते हैं आप क्यों उधार ले रहे हैं, आप स्टॉक मार्केट में जाके पैसे क्यों नहीं उठाते? तो आप कहते हैं कि कैसे करूं, तो वो कहते हैं कि देखिए हिसाब जोड़ के लगता है कि आपकी कंपनी अगर आप आज पूरा का पूरा बेच देंगे तो आपको 1 करोड़ रुपए मिलेंगे। तो इसको हम 1 लाख शेयर में बांट देते हैं, हर एक शेयर का वैल्यू कितना हुआ, 100 रुपए, 1 करोड़ डिवाइडेड बाय 1 लाख, तो हर एक शेयर 100 रुपए का। इसको अगर आप स्टॉक मार्केट में जाके 20,000 शेयर बेच दें तो 20 लाख रुपए आप उठा सकते हैं और 20 लाख रुपए से आपका नया वर्कशॉप बन जाएगा। हाँ, लेकिन एक चीज जरूर होगा साथ में कि 20,000 शेयर 1 लाख में से, मतलब 20% मालिकाना हक पब्लिक के पास चला जाएगा।
साथ में अगर कोई पाँच हजार शेयर ले ले तो पाँच परसेंट मालिकाना हक आपके कंपनी का उनके पास चला जाएगा। इसी को कहते हैं पब्लिक लिस्टिंग, है ना। इसका मतलब है स्टॉक मार्केट में आपके कंपनी का शेयर बेचा जा रहा है। अब शेयर जो खरीद रहे हैं उनकी तरफ से देखिए, सौ रुपए का उन्होंने शेयर खरीदा, लेकिन दो तीन साल में तबला का बिजनेस भी बहुत अच्छा चल गया। एक करोड़ का वैल्यू आपका कंपनी का था, वो दो करोड़ हो गया। शेयर का भाव कितना हो गया एक लाख शेयर का? दो सौ रुपए। यानी कि दो तीन सालों में सौ रुपए उनके बन गए दो सौ रुपए। अब आप सोचिए कि सरकार ने कहा कि हम हर एक बच्चे को चाहते हैं कि वो गाना सीखे और हर एक को मुफ्त में हम एक एक हारमोनियम खरीद कर देंगे। तो स्टॉक मार्केट में मारपीट मच जाती है कि हारमोनियम बनाने वाले जितने भी कंपनी है उनके स्टॉक खरीद लो। आपका कंपनी याद है आपको हारमोनियम बेचती थी, और उसके स्टॉक वाले जो जिन्होंने भी आपका स्टॉक खरीदा था उनको भी लगेगा कि और स्टॉक खरीद लो। खैर, जैसे ही डिमांड आपके कंपनी का बढ़ेगा तो क्या होगा, आपका स्टॉक प्राइस 200 से बढ़ बढ़ के बढ़ बढ़ के उछाल लगाकर 500 तक पहुंच जाएगी। आपका बिजनेस अभी तक बढ़ा नहीं है, याद रखिए, सिर्फ लोग सोच रहे हैं, लोगों को आशा है, लोगों में जोश है कि ये बिजनेस बढ़ेगा और इसीलिए आपका स्टॉक प्राइस बढ़ने लगा है। दो दिन बाद सरकार क्या बोलती है कि ये जो नोटिस हमने दिया था सर्कुलर, उसमें एक छोटा सा टाइपिंग मिस्टेक था, हमने हर एक बच्चे को नहीं कहा था, हर एक स्कूल को देने वाले। तो जहां करोड़ों हारमोनियम बिकने वाले थे वहां पर कुछ लाख हारमोनियम बिकेंगे। तो आप सोचिए अब क्या होगा, सरकार का तो पॉलिसी चेंज हो गया, डिमांड भी हारमोनियम का कम हो जाएगा, तो आपकी कंपनी का स्टॉक प्राइस क्या होगा, 500 से धड़ाम गिरकर 200 पर वापस, हो सकता है 200 से भी नीचे चले जाए, कभी-कभी ऐसा भी होता है, आपकी कोई गलती नहीं उसमें, आपका बिजनेस वहीं का वहीं है, लेकिन आपका स्टॉक प्राइस 200 से नीचे, पहले से भी नीचे चला गया क्योंकि लोग बेचने लग गए। खैर, जिसने 100 रुपये में खरीदा था उसका तो कोई खास लॉस नहीं हुआ, जो भी लॉस है उनका नोशनल लॉस है, उनके दिमाग में लॉस है, उनका तो प्राइस आज भी 200 के आसपास ही चल रहा है, यानी कि फ़ायदा ही फ़ायदा है। लेकिन ये चीज़ याद रखिए कि कभी-कभी हवा में स्टॉक ऊपर जाता है, उसके नीचे बिजनेस में कोई फ़र्क पड़े या ना पड़े फिर भी ऊपर जाता है। बिल्कुल ऐसा ही शायद इस वक्त भी हो रहा है, दुनिया भर में ऐसा हो रहा है, क्योंकि आप देखिए क्या हुआ है, लॉकडाउन के बीच में सारे बिजनेस ठप है, सारे बिजनेसेस बंद हैं, ताला लगा हुआ है, फिर भी स्टॉक मार्केट में ऐसा रिटर्न कैसे आ रहा है? इसका एक ही कारण है, क्योंकि दुनिया भर के बैंकों ने ढेर सारा पैसा मार्केट में छोड़ दिया है, इंटरेस्ट रेट को जी-, जीरो के आसपास ला दिया है, बिल्कुल शून्य कर दिया है। तो अब आप अगर बैंक में पैसा रखेंगे तो क्या होगा, आपको कुछ नहीं मिलेगा। इससे अच्छा है स्टॉक मार्केट में डालिए। लोग लोन लेकर पैसा अब स्टॉक मार्केट में डाल रहे हैं, तो इसके चलते चाहे बिजनेस चले ना चले, कैश इतना ज़्यादा मार्केट में है कि वो ज़रूर स्टॉक मार्केट में जाएगा।
आपको लोग कहेंगे थोड़ा बच के भैया, स्टॉक मार्केट क्रैश हो सकता है, जिस तेजी से ऊपर जाता है उसी तेजी से स्टॉक मार्केट गिर भी सकता है। इसमें टाइमिंग की भी बात होती है, क्योंकि कभी-कभी लगता है कि सबसे नीचे अगर मैं पैसे लगाता तो आज मैं बहुत अमीर होता, लेकिन लोग कब लगाते हैं? जब मार्केट ऊपर चला जाता है। आपको अगर समझ है स्टॉक मार्केट कैसे चलता है तो आप ज़रूर पैसे लगाइए, नहीं तो किसी एक्सपर्ट पर छोड़िए। हाँ, बैंक में आप डालेंगे, सिर्फ सेविंग्स बैंक में आपका पैसा बैठा रहेगा तो आपको चार तीन परसेंट ऐसा रिटर्न मिलेगा। आप अगर उसको फिक्स्ड डिपॉजिट में भी रखेंगे तो टैक्स हटाकर आपका रिटर्न बहुत खास कुछ होगा नहीं। स्टॉक मार्केट में ज़्यादातर पैसे ज़्यादा आते हैं, कुछ सालों में नेगेटिव होता है लेकिन अगले साल ज़्यादा तेज़ी से बढ़ता है, तो औसत रिटर्न ज़्यादा होता है स्टॉक मार्केट में। ये लगातार देखा गया है। जो एक्सपर्ट है, म्यूचुअल फंड चलाते हैं, उनके ऊपर छोड़ दीजिए। एसआईपी कीजिए, यानी कि सिस्टमैटिक इन्वेस्टमेंट प्लान कीजिए। आ, कुछ चीज़ों पर जो आप खर्च करते हैं, जिस पे आप बिना खर्च किए भी रह सकते हैं, वो खर्च बंद करके उतना पैसा पाँच सौ रुपये भी हो वो भी लगा सकते हैं आप म्यूचुअल फंड में। हाँ, कभी-कभी वो डूबेगा लेकिन ज़्यादातर वो बढ़ेगा। जिनको आता है यूट्यूब, इंटरनेट पे बहुत कुछ है स्टॉक मार्केट को सीखने के लिए, और आजकल हर एक कंपनी का डिटेल्स फाइनेंशियल यूट्यूब इंटरनेट पे आपको मिल जाएगा, इसलिए पैसा लगाना ज़्यादा आसान हो गया है। हाँ, ये ज़रूर याद रखिएगा कि स्टॉक मार्केट में आपको धीरज धरना पड़ता है। कभी-कभी मार्केट बहुत तेज़ी से ऊपर जाएगा और कभी-कभी बहुत तेज़ी से गिरेगा। आपको अगर स्टॉक मार्केट में पैसा लगाना है तो पैसा लगाइए, ताला लगाइए उस पर और वेट कीजिए, अच्छे कंपनी पर लगाइए। कोई आकर आपको टिप दे दे ऐसे कंपनी का जिसका आपने आज तक नाम नहीं सुना, क्योंकि उसका शेयर दो ढाई रुपए में बेच रहा है, हो सकता है उस पर आप लाखों कमा ले, लेकिन हो सकता है आपका पूरा पैसा भी वैसे ही डूब जाएगा। हाँ, स्टॉक मार्केट में पैसा लगाना, इसका रिस्क ज़रूर होता है। आ, पूरा पैसा इसलिए एक बार में मत लगाइए। एक रूल होता है कि अगर आपका जो एज है सौ से उसको हटा लीजिए, सौ से अपना एज माइनस कर लीजिए और उतना पैसा आप स्टॉक मार्केट में लगाइए, बाकी आप बैंक वगैरह में लगाइए। इसका एक एग्जांपल दे देता हूँ। जैसे मैं 48 साल का हूँ, 100 माइनस अड़तालीस कितना हुआ, बावन प्रतिशत। यानी अगर मेरे पास दस हज़ार रुपये है तो पाँच हज़ार दो सौ रुपये मुझे स्टॉक मार्केट में लगाना चाहिए और चार हज़ार आठ सौ रुपये मुझे बैंक या डेट या जहाँ पे फिक्स्ड इनकम आता है वहाँ पे लगाना चाहिए। क्योंकि जितना आपका उम्र बढ़ेगा उतना आप कम रिस्क लेते हैं सकते हैं, जितना आपका एज कम होगा उतना ज़्यादा आप रिस्क ले सकते हैं। स्टॉक मार्केट में जो बिना डरे धीरज धरते हैं उनको फ़ायदा होता है। जो जल्दी ओवरनाइट रिच होने की कोशिश करते हैं, ओवरनाइट अमीर होने की कोशिश करते हैं, वो डूब जाते हैं।